नमस्कार मैं हुदेतु मिश्रा और आप देख रहे हमारा खास कारिक्रम नक्षत्र लॉंक लॉंक का इस्तिमाल लगभग सभी घरों में होता है नवरात्रो की पूजा में भी मा को लॉंक चड़ाना बेहदि अनिवाद है हम पूजा पाट के साथ साथ लॉंक को सेहत के लिए भी इस्तिमाल करते हैं लेकिन लॉंक के कुछ ऐसे उपाए होते हैं जो बहुत ही असरदार होते हैं आज के इस खास कारिक्रम में हम आपको लॉंग के 10 ऐसे चमतकारी उपाई बताएंगे जिससे आप अपनी बिगडी किस्मत को बना सकते हैं और धन धान पा सकते हैं तो क्या है लॉंग के वो चमतकारी उपाई इस विशह पर आपको और अधिक जानकारी देने के नमामी विदने शरम पाद पंकजम गणेश जी का आवहन और इसी के साथ ही कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो हम लोग पूजा में इस्तिमार करते हैं लेकिन उनकी शक्तियों के बारे में नहीं जानते हैं वो ऐसी वस्तुरें होती हैं कि उनको अगर आप सही प्रकार से उसस संबंदित उपाए करें तो ज़्यादा कुछ खर्च किये बिना कम खर्चे में बहुत आसानी से आपके बड़े-बड़े संकट कट सकते हैं कश्ट दूर हो सकते हैं तो आज हम चर्चा करेंगे और बताएंगे कि बहुत ही संचेप में भी बताएंगे कि कौन से आप उपा मिलता है काम विशेश अगर दुर्गंता से हो रहा था तो वो सुगंता से हो जाएगा इंटर्व्यू जाने से पहले अगर आप अपने इश्ट देव को याद करके एक जोड़ा लॉंग मूह में डालके जाते हैं तो वाक शक्ति आपकी इंप्रूव जरूर होती है राहू जात्मक और जाओं को दूर करना हो तो कपूर 21 लॉंग इत्यादी आप एक साथ जला भी सकते हैं धन अटका हुआ वापस मिल सकता है लॉंग के साधारां से उपाए से बरकत अगर आपको घर में नहीं है या कार छेतर पे नहीं है तो भी आप उस बरकत को प्राप्त कर सकत हैं चोटी चोटी चीज़े ही हैं तेल के दीपक में लॉंग डाल कर हनुमान जी की आर्थी करना है ना भूलें साध बार बजरंग बंड का पार्ट करें पांच लॉंग का पूर के साथ जलाएं तो आप देखेंगे नासय रोग हरै सब पीरा जपत दिरंतर हनुमत पीरा औ के वाल चालिसा का ही पार्ट कर लीज़े आप देखिए लॉंग को जला के अगर अगनी भी दिखा देंगे जिस और भी वहां से संबंदित नकारात्मक्ताय निगेटिविटी दूर होगी अगर आपका कोई धन लेके गया हो और लोटा नहीं रहा है तो भी आप लॉंग से संबंदित उपाय कर सकते हैं किसी भी प्रकार से आप कस्ट में हैं या आप मन्चाही नोकरी पाना चाहे रहे हैं या आप अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पा रहे हैं इन सब में जो आपको आपकी स्क्रीन पे उपाय दिखाय जा रहे हैं उनमें से कोई एक भी कर ल आना पड़ेगा और लॉंग लॉंग से संबंदित दान कर सकते हैं 21 लॉंग से मातलच्मी का ध्यान करें अगर अमावस्यातित्थी हो तो बहुत अच्छा है रातरी काल में ध्यान करें 21 लॉंग लेके आप देखेंगे अगर कोई आपका धन लेके गया हुआ है वापस नहीं बढ़ती है कुछ गुप्त मंत्र होते हैं लेकिन इन उपायों में आपकी शुद्धा आपकी भक्ती और आपका एकागरता से किया गया यह कार यही कार आपको कार जरूरी आता है पांश लॉंग तीन बड़ी इलाइची कपूर आपको शनिवार को जलाना जरूरी है अगन इसे सबसे आरती सब तरफ अगनी की आरती करें तो इससे घर की पूरी नाकारात्मकता दूर उतीये तो नाकारात्मकता दूर करिए चोटे-चोटे उपाय करिए और आनंद दीजिए तो गुरू जी ने लांग से जुड़े जो उपाय बताएं उन्हें करने से आप अपने जीवन में सुख और सम्रद्धी ला सकते हैं, इन उपायों से आपके बिगड़े हुए काम भी बन सकते हैं, अब आचारी जी से जान लेते हैं कि क्या कहते हैं आज आपकी किस्मत के तारे, कैसा दहेगा आज आपका दिन, साथ ही आज हम आपको बताएंगे आज का शुभ रं और रंक, यह सब हम जानेंगे आचा आज चीसे. तो यह हमने जाने कुछ चमतकारी उपायों के साथ हमको ग्रहों का जमावला क्या अदेश कर रहा है, आज पंचांग इतियादी हमको क्या निर्देश कर रहा है, मेश समीन मेश पारयां सारी राशियां, दागर मेशागर, पिरो रोजगार मिलने के आपके योग अच्छे दिख रहे हैं यातरा के अच्छे योग भी अपने समय का सदोपयो करना ही बहुत अच्छारेगा शतुरूशाथ रहेंगे निवेश इत्यादी, नौकरी इत्यादी का समंजस बना रहेगा वानी पे नियंतरन रखना आज आप के लिए जुरूरी अगर आप सेल्स में हैं या वाक्षकती की फील्ड में हैं मीडिया इत्यादी मिलालंगा के लिए अच्छा है और आठ का अंक तो भी आज आप के लिए कमाल का है, जरूरी हो जाएगा मेश राजी वालों के लिए अपने चत्रों को शान्त रखना, नोकरी, इतियादी और निवेश लाबकारी कैसे रहे, इसके बारे में चिंतन करना, तो ये आपका फोकसेरिया होगा मेश राजी वालों आज के लिए, संतान सुख या संतान से सुख का योग बन रहा है, संतान की चिंता समाथ होगी, धर्म कर्म में रुची आपकी बढ़ जाएगी, यात्रा यदी है तो मंगलकारी होगी, शत्रो अगर परिशान कर रहे हैं तो अब नहीं करेंगे, क्या करें, पत्नी मा यानि नारी शक्ती का आ आप जरूर सम्मान करें, नीला रंग शुभ है, और दो कांक, मतुन राशी की बात करें, वाद विवाद से बचना आपके लिए लाव प्रद है, यात्रा अगर मित्रों से आपको कुछ विशेश लाव होता हुआ दिखाई दे रहा है, राजितिग्यों के लिए तो बहुत से ही श्रेश्ट समय है, मतुन राशी वालू, पदवन्नती का योग तथा नय ब्यापार से लाव आपको मिलना लग वकता है, आर्थिक निवेश लेकिन सोंच समझ के करिए, वरना कहीं बहुत जल्दी अमीर बनने की कोई स्कीम में आप वास सकते हैं, हरा आवस्तर जरूर अरत मंद को जरूर दान करें, पीछ कलर अच्छा है, और आज का शुवंग है छे, तो ये जरूर ध्यान रखिएगा कि यात्रा और मित्र ये फोकस आज रख सकते हैं, करकराशी वालों सद्बुद्धी एवम अध्यात्म में रुची बढ़ेगी, अध्यात्म का मतलब यह नहीं की वायराग्य, हाँ, दूर देश की यात्रा, राजनेतिक लाव इत्यादी के साथ ही आप अध्यात्म में योजना बद्ध तरीके से आगे बढ़ेंगे, कार योजना हैं, अन्ने कारियों की भी आपकी सक्सेस्फुल होगी, साबदानी यह है कि शेयर में पूजी नि बात करते हैं सिंग राशी वालों की, सिंग राशी वालों आलस से का परित्याग कर लीजिए, श्रेयश कर रहेगा, कार में मन लगाना भी आपके लिए उत्तमता का परिचाय को सकता है, पराकरम से लाब बढ़ेगा, सम्मान बढ़ सकता है, परिच्छा में आपको कुछ पित करने से भी आपको लाब होगा, अब हम बात करते हैं कन्यराशी, सलाव मशुरा ले के कार करें, बुद्धी के कार लाब देंगे, निवेश करेंगे या नौकरी तयादी में तो भी आपको गेंस होंगे, जो किमना उठाएं, हाला कि आपके शत्रू शांत रहेंगे, अ चलहा और मशुरा ले के ये ही जरूरी हो जाता है, फोकस एरिया है आपको काम करना, अमान सम्मान में विद्धी, व्यापार में विद्धी का योग है तुलाराशी वालों, यात्रा से लाब होगा, नए रोजगार से भी आपको लाब प्रात होता हुआ दिखाई दे रहा ह है तुलाराशी वालों, आर्थिक लाब और पदवन्मती भी समान नगती से चल लए है, रोग से जरूर साथानी बरते हैं, अपने रोग से गरीब को कुई उपहार सुरूब कोई भी चीज दें जो उसके कारे की हो काम की हो नीला रंग अच्छा है, और दो का अंक भी अच ही जा रही है, व्यापार में लावकारी सौधे भी आपके अच्छे होते हुए देखे जा रहे है, विद्यार्ती के सफलता का समय भी चला है, धन अर्जित करना है तो जरूरी हो जाता है, कि आप पराकरम करें, यात्रा भी जरूरी हो जाती है, इस्थाई संपत्ती के मामल करें, शान्त होंगे, साथ दानी है, अती विश्वास आप किसी पे ना करें तो जाद अच्छा है, श्री हर्मान जी के कवच का पार्ट करें, एक मुखी, पंच मुखी कवच, बहुत अच्छा रहेगा, लालंग शुभै, और शुभंक आजाब के लिए एक है, पराकरम और पतिष्टा ये फोकस एरिया रहने वाला है, धुन राशी वालों को बात करें, व्यापार निवेश में जोकें उठाने से आपको थोड़ा सा खशना भी चाहिए, नौकरी आदी में प्रमोशन इत्यादी भी मिल सकता है, विरोधी परास्त होंगे, मित्रों की मदद से सफल मिलने के अच्छे योग देख रहे हैं, शुबकार एवं संतानलाव का योग आपको अच्छा बना है, नए कारियों को और नए तरहें से कार करने, ये दोनों ही बातें आपके लिए रहेंगी, गुरु माता का नवीन बस्तर इत्यादी देख के आप आदर करें, खल्दी का अंक भी आपके लिए शुब है, मगर राशी वालों दस्वी राशी मानसमान में विद्धी होने के योग दिख रहे हैं, यातर से लाब तता व्यपार में निवेश से भी अच्छा लाब देखा जा रहा है, सरकारी नौकरी तता साच्छातकार में कुछ अच्छा बुलाब आ सकता है, शुब समय है वाणी पर सयम लेकिन आवश्यक है, किया कराया सब आपका खराब हो सकता है वाणी से, तेज गती से वाहन भी ना चलाएं, ओम हन हनुमते रुद्रात मकाई हुमपट, स्वाहा का जाप कर ले, तो अच्छा है, शुबंक साथ और शुब रन आजा कुमबराशी वालों आर्थिक इस्तिती आपकी सुद्रन रहेगी, मनोबल आपका बढ़ेगा, विरोधियों से कष्ट पूरा समल सकता है, लेकिन पतिष्टा विद्धी होके उसको पूरा हो जाएगा, आपका सामंजस और संबल बनेगा, काली वस्तों का दान करना अच्छ ना आए, तो कुमबराशी वालों को ये दोनों फोकस एरिया देखने है, मिन राशी की बात करें तो रुका हुआ कारसंपन होगा, योजनाय आपको लाब देंगी, बहुत दिनों से रुका हुआ चेर पतिछित धन आपके पास वापस आ सकता है, भाग दोड़ बने रहेग पिंक कलर आपके लिए अच्छा है और शोबंक आपके लिए है, तीन, तो रुका हुआ कार को संपन्न करना और नई योजनाओं में लगना ये फोकस एरिया है, तो दर्शकों आपने देखा, मेश से मीन, मीन से मेश परें सारी राशिया, बिना किसी ब्रेक के, बहुत आसा नसान से उपाए, जो सब का दिन बनाए, गुरु जी के बताय उपायों को फॉलो करिए, आपका दिन अवश्य मंगलमाए होगा, अपती सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए आप आचार राजीव शुक्ला जी से संपर कर सकते हैं, गुरु जी का कॉंटेक्ट न हम फिर हाजिर होंगे कुछ और नई जानकारी के साथ, तब तक देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए भारस्तमाचार घाटर कैंटा निसलिए ट्कारी को लिए भारस्तमाचार को चानकार होंगा हौ दाटा